नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। वशीकरण। हर कोई चाहता है कि उनकी बातें लोग सुने, उनको देखकर एक बार पलट कर दोबारा देखना पसंद करे या फिर उनसे बात करना पसंद करे, उनके सम्मान रखे, उनके बातों का मान रखे। क्या आप भी चाहते हैं ऐसा कि आपका भी हर किसी पर एक अलग प्रभाव पड़े? आप चाहते हैं हर कोई आपके वशीभूत रहे, तब एक छोटा सा प्रयोग, और ये प्रयोग शिव महापुराण में वर्णित है। भगवान शिव माँ पार्वती से कहते हैं कि हे पार्वती, अगर कोई चाहता है कि वो सभाओं को संबोधित कर सके, हर जगह उसका सम्मान बढ़े, तो इस प्रयोग को उन्हें जरूर करना चाहिए। वैसे आपकी जानकारी के लिए एक बात बता दें, ये प्रयोग कोई भी कर सकता है। आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, आप विद्यार्थी हैं, आप व्यवसायी भाई हैं, आप जॉब करते हैं, आप बड़े बुजुर्ग हैं, हर कोई ये प्रयोग कर सकता है। एक दूसरे का सब कोई कहना मानेगा, एक दूसरे के वशीभूत रहेगा, लोग आपसे प्रेम बस पेश आएंगे, एकदम से सकारात्मक। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये प्रयोग बिल्कुल सात्विक है। इस प्रयोग को आप किसी भी सोमवार के दिन कर सकते हैं। बहुत सिंपल है। आपको चाहिए होगा बेलपत्र। बेलपत्र वही जो शिव जी को अर्पित किया जाता है। आप चाहें तो शिव जी को अर्पित किया हुआ बेलपत्र ले सकते हैं। अगर वैसा ना मिले तब पेड़ से पेड़ का एक बेलपत्र ले लें। बेलपत्र खराब ना हो, दाग धब्बे ना हो, बिल्कुल साबुत हो, ऐसा देख कर लीजिएगा। और लेने के बाद इसको छाया में रखकर सुखा लें। छाया में का मतलब है ऐसे जगह जहाँ धूप ना आता हो, रखकर सुखा लें और फिर उसको उसे हाथ से मसल कर उसका पाउडर बना लें। इसमें जो डंठल वगैरह होता है पत्ते में लगा हुआ, वो हटा दीजिएगा और फिर बाकी के पत्तों का चूरा बना लीजिएगा। गाय का दूध, लेकिन गाय में भी एक भेद है। गाय एक ही रंग का होना चाहिए, या तो काला या तो सादा या तो ब्राउन या लाल गाय जिसको कहते हैं। दो तीन कलर वाला गाय नहीं, एक ही कलर का गाय हो, उसका दूध। तो बेलपत्र का पाउडर आपने किया, ज़्यादा रेडी नहीं करना, आप दो तीन पत्ते सुखाकर कर लीजिए, ताज़ा ताज़ा करिए। इसके बाद इसमें दो चार बूंद दूध डालकर उसको अच्छे से घोट लें। घोट लें मतलब मिला लें। मिलाने के बाद छोटी छोटी गोलियां बनाकर उसको छाया में सुखा लें। अब चूंकि उसमें दूध मिला हुआ है, दो तीन बूंद, ज़्यादा तो नहीं लगेगा, दो तीन बूंद में ही वो अच्छे से हो जाएगा मिक्स। उसको सुखा लें।
और फिर जब भी आपको इसका प्रयोग में लाना है, शुद्ध जल या गंगा जल इसमें मिलाकर इसको गीला करें, अपने माथे पर इसका तिलक करें और फिर घर से निकल जाएं। आप घर में ही रहती हैं, आप महिला हैं, पुरुष आप चाहती हैं आपके ससुराल वाले आपको सम्मान दें, ये प्रयोग आप कर सकती हैं। आप पुरुष हैं, आप कर सकते हैं, बाहर भीतर जाते हैं। तो ये प्रयोग बहुत सिंपल, बहुत सात्विक है। इस प्रयोग को करने के बाद आप इसका रिजल्ट देखें। ये प्रयोग कब करेंगे? आप रोज़ ही कर सकते हैं, बस बनाना आपको जो बेलपत्र है उसको सुखाना सोमवार को है, और जैसे इस सोमवार सुखाया तो अगले सोमवार आप मिक्स करके गोलियां बना लें। इसके बाद जब मर्जी तब आप इसका प्रयोग करें। आप तुरंत भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आपने बेलपत्र का पाउडर रखा है, आपको दूध मिल जाए, उसमें डालकर आप गीला करके उसको तिलक कर सकते हैं। अगर आपको स्टोर करना है तब आप गोलियां बनाकर रख लीजिए। बहुत सिंपल तरीके से हमने आपको बताया एक महावशीकरण प्रयोग। उम्मीद है आप समझ चुके होंगे अच्छे से। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।